हेलो जी, क्या सारे देश लक्ष्य तो हम आ चुके हैं हमारे DBMS के लेक्चर नंबर 21 में, और आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक बहुत ही बेसिक जनरल टॉपिक जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है जब आप डेटाबेस को स्केल आउट कर रहे होते हो। ठीक है, बहुत देर से यानी कुछ लेक्चर से हम बहुत ज़्यादा पढ़ रहे हैं स्केलिंग के बारे में, डेटाबेस को स्केल कैसे करना है, स्केल कैसे करना है, राइट। क्योंकि ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आज की डेट में। आज से और 10 साल पहले या 20 साल पहले आप डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम पढ़ रहे होते तो हम मोस्टली पढ़ रहे होते हैं एसक्यूएल के बारे में। नॉर्मल एक सिस्टम है, एक ही डेटाबेस है, उसी पे सारी रिक्वेस्ट आ रही है, इस टाइप की चीज़ें। बट क्योंकि इंटरनेट बहुत ज़्यादा वाइड स्प्रेड हो गया है, ठीक है, सब इंटरनेट यूज़ करते हैं, मोबाइल डिवाइसेस बहुत ज़्यादा हैं, यानी कि क्लाइंट्स बहुत ज़्यादा हैं, तो उस केस में रिक्वेस्ट बहुत ज़्यादा हो जाती है, है ना। तो हमें क्या करना पड़ता है, हमें डेटाबेस को स्केल आउट करना पड़ता है, क्योंकि स्केल अप करना वेरी कॉस्टली होता है, प्रैक्टिकल चॉइस नहीं होती है। ठीक है, ये सब हम डिस्कस करते आ रहे हैं, मैंने फिर से रिपीट कर दिया, अब आपके दिमाग में अच्छे से ये बात बैठ चुकी होगी, क्योंकि इंटरव्यूअर इन्हीं चीज़ों पे फोकस करने वाला है अगर वो Database Scaling के बारे में आपसे बात करने वाला है तो। ठीक है, आज हम टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, वो टॉपिक हमने लेक्चर नंबर 19 में एक तरीके से डिस्कस कर लिया, यानी कि प्रैक्टिकल एप्लीकेशन उस टॉपिक की हमने डिस्कस कर ली है, बट फिर भी फॉर्मली इस लेक्चर में इसको डिस्कस करेंगे। और बाय the way इस लेक्चर के लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, क्योंकि ये होने वाला है हमारे डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम सीरीज़ का, sorry placement specific database management system series का लास्ट लेक्चर। ठीक है, बहुत सारी चीज़ें हमने पढ़ी हैं, लास्ट चीज़ और पढ़ते हैं, फिर डिस्कस करते हैं आगे क्या करना है। ठीक है, आज हम पढ़ने वाले हैं टॉपिक Master Slave Architecture. ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और बहुत जनरल आर्किटेक्चर है जो कि कंप्यूटर साइंस में यूज़ होता है। ठीक है, Master Slave फ्लिप फ्लॉप भी आपने सुना होगा, ठीक है, जिसने थोड़ा डिजिटल सर्किट्स वगैरह पढ़े होंगे, है ना, Master Slave फ्लिप फ्लॉप जैसा भी कुछ होता है। इसमें हम डिस्कस करते हैं Master Slave Architecture है क्या। ठीक है, पहले देख लेते हैं इसकी नीड क्या है, कब ये यूज़ होता है। नॉर्मल आर्किटेक्चर मेरा क्या होता है, मान लो मेरे पास एक सर्वर है, सर्वर है S one server, S two server, S three server. ठीक है, आपका यहाँ पे क्या होता है, लोड बैलेंसर। आपकी मल्टीपल रिक्वेस्ट आती हैं आपके पास, multiple request, huge millions of request आपके पास आ रही हैं। लोड बैलेंसर क्या करता है, इंटरफेस करता है, सारी रिक्वेस्ट जो है लोड बैलेंसर के पास जाती हैं, और लोड बैलेंसर फिर इस लोड को बैलेंस करके जो भी सर्वर सबसे कम बिजी होगा उस पर भेज देती है। ठीक है, ऐसा कुछ आर्किटेक्चर होता है। अब सपोज करो आपके पास एक ही डीबी है, अब अब अगर आपके पास एक ही डीबी है तो सारी रिक्वेस्ट इसी डीबी के पास जाने वाली है, है ना, सारी रिक्वेस्ट इसी डीबी के पास जाने वाली है।
तो मैं क्या बोल सकता हूँ, ये जो डीबी है ये सब सर्वर्स को as a database server serve करेगा, सारे रिक्वेस्ट इसी के पास आने वाली हैं और this could be a single point of failure. हमने नई टर्म बोली है सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर। इसका मतलब क्या है, अगर ये डेटाबेस सर्वर क्रैश हो जाता है या किसी वजह से ये हैक हो जाता है तो आपका पूरा सिस्टम ब्लॉक हो जाएगा, ख़त्म हो जाएगा, अवेलेबिलिटी ज़ीरो हो जाएगी, ठीक है। सारी रिक्वेस्ट आपकी सर्व ही नहीं हो पाएंगी, सब बैड बैड रिक्वेस्ट की तरह या फिर आपका एक्सेस डिनाइड या फेलियर की तरह रिटर्न कर जाएंगी, ठीक है। तो इसका सोल्यूशन क्या है? इसका सोल्यूशन सिंपल सा ये है कि हम क्या करें, अब जिसने अगर लेक्चर नंबर 19 देखा होगा, I highly recommend lecture number 19 को देखो, वो पूरी सीरीज का बहुत one of the most important lecture है लेक्चर नंबर 19, ठीक है। बहुत ही बढ़िया। हम क्या करेंगे, हम इसमें एक और डीबी ऐड कर देंगे, ठीक है, और इसको मैं बोल देता हूँ कॉपी, रेप्लिका भी बोल देते हैं इसको, ठीक है। अब क्या होगा, अब जो रिक्वेस्ट है वो डिवाइड होंगी, कुछ रिक्वेस्ट जो है यहाँ पर भी रीडायरेक्ट हो जाएंगी, कुछ रिक्वेस्ट यहाँ पर भी रीडायरेक्ट हो जाएंगी, तो आपका लोड जो है वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। और अगर ये डाई कर जाता है किसी वजह से तो कुछ रिक्वेस्ट आपके इधर भी आ सकती है, कुछ रिक्वेस्ट आपके इधर भी आ सकती है, ठीक है, कुछ रिक्वेस्ट, ध्यान रखना इस चीज़ को। अब इसी आर्किटेक्चर को मैं बोलता हूँ Master Slave Architecture. ये आपका होता है मास्टर, ये होता है आपका स्लेव, ठीक है। मास्टर मतलब Master Slave मतलब स्लेव, ठीक है, इसकी हिंदी आप सबको पता है। बाय द वे, एक कंप्यूटर साइंस में Master Slave बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, बट कुछ यूरोपियन कंट्रीज़ और जो Master Slave Model जो है ये पहले चलता था ना, जिसके अंदर मास्टर है और उसका एक स्लेव है, इस चीज़ को मास्टर जो कहेगा वही स्लेव करेगा ऐसे। तो ये आर्किटेक्चर जो है या फिर जो नाम जो है ये ह्यूमैनिटी के बेस पे ठीक नहीं है, इसलिए ना इस नाम को यूज़ भी नहीं करते हैं। कुछ कंपनीज में जैसे गिट में होता है ना, गिटहब के अंदर मास्टर ब्रांच होती है मास्टर, तो मास्टर की जगह उसको मेन लाइन भी कर देते हैं, मास्टर यूज़ नहीं करते, वर्ड मास्टर यूज़ नहीं करते क्योंकि वो Master Slave वाली चीज़ को रिफ्लेक्ट करता है, ठीक है। ये तो थोड़ी एथिकल बातें हो गई, आगे बढ़ते हैं। कंसेप्ट तो यही है Master Slave नाम से, यूज़ भी इसी नाम से होता है आजकल। अब इसमें क्या होता है, आपने सिंगल पॉइंट ऑफ फेलियर को हटा दिया, ठीक है, बट Master Slave जो के अंदर जो मास्टर नोड होती है, मास्टर डीबी जो होता है, वो आपका सारे राइट ऑपरेशंस देखता है, ये सारे राइट ऑपरेशंस क्यों देखता है? क्योंकि हम ये मानते हैं कि मास्टर जो है, मास्टर जो है वो ओरिजिनल डीबी है। ओरिजिनल डीबी बोल लो, या फिर इसको बोल दूँ मैं लेटेस्ट डीबी यही है, या फिर मैं बोल लूँ कि ऑनर डीबी यही है, या मैं बोल सकता हूँ प्राइमरी डीबी यही है। मतलब कि इस मास्टर के पास जो भी इंफॉर्मेशन होगी वो लेटेस्ट इंफॉर्मेशन होगी, तो मैं बोल सकता हूँ इट हैज़ लेटेस्ट इंफॉर्मेशन। क्योंकि इसके पास लेटेस्ट इंफॉर्मेशन होती है तो हम क्या बोल देते हैं कि भाई सारे राइट ऑपरेशन जो है ना, सारे राइट ऑपरेशन यही हैंडल करेगा, क्योंकि राइट ऑपरेशन अगर यही हैंडल करेगा तो ही तो इसके पास लेटेस्ट हो पाएगा। स्लेव के पास हम राइट ऑपरेशन भेजते ही नहीं है। याद करो लेक्चर नंबर 19 में पैटर्न 3 जो हमने पढ़ा था, हमारी जब कैब डिलीव कैब बुकिंग की ऐप को हम एनहेंस कर रहे थे, स्केल कर रहे थे, तो जो पैटर्न 3 के बारे में हमने पढ़ा था ये वैसा ही कुछ है। Primary Replica बना देते हैं और जितनी भी राइट रिक्वेस्ट है वो प्राइमरी के पास जाती है। नाम उसका प्राइमरी इसलिए है क्योंकि वो लेटेस्ट, जितने भी लेटेस्ट अपडेट्स हैं वो वही कैरी करता है और वो फिर रेप्लिकेट करते हैं हम रेप्लिकास को, यानी कि स्लेव्स मास्टर से रीड करेंगे कि भाई क्या लेटेस्ट वैल्यू हो चुकी है। अब स्लेव्स क्या करेंगे, स्लेव्स बोल सकते हैं इसको मैं रेप्लिका भी बोल देता हूं। They will handle only read operations, read operation है, और डीबी रेप्लिकेशन की मदद से, रेप्लिकेशन की मदद से दे विल रेप्लिकेट, यानी रेप्लिकेशन होगी तो मास्टर से जो भी नए अपडेट्स हैं वो आप स्लेव पे ले लोगे, ठीक है। तो इस तरीके का आर्किटेक्चर होता है, ठीक है। ये चीज़ हम लेक्चर नंबर 19 दोबारा से लिख देता हूँ, लेक्चर नंबर 19 पैटर्न 3 में पढ़ चुके हैं, पर उस टाइम मैंने Master Slave नाम नहीं लिया था, इसलिए मुझे एक नई वीडियो बनानी पड़ गई कि फॉर्मली थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं इसको, क्योंकि Interview में डायरेक्टली पूछ लिया जाता है Master Slave Model क्या है बता दो, है ना। बहुत ही बढ़िया। ये इसका कुछ एक प्रैक्टिकल एक मैं बोल सकता हूँ डायग्राम है। इसमें क्या आपके पास मास्टर डेटाबेस है, ठीक है। मास्टर डेटाबेस के पास सारी राइट रिक्वेस्ट आएंगी, सारी राइट रिक्वेस्ट, क्यों? क्योंकि वो मास्टर है, उसी के पास सबसे लेटेस्ट अपडेट होने चाहिए। जितने भी स्लेव डेटाबेसेस हैं, स्लेव डेटाबेसेस रेप्लिकेट करेंगे, टाइम टू टाइम रेप्लिकेशन होगी। और रेप्लिकेशन होती कैसे, इस पर हम थोड़ी देर में आएंगे, ठीक है। रेप्लिकेशन होगी, जितने भी रीड ऑपरेशन है वो इनको दे दूंगा मैं, भाई तुम रीड करो यहाँ से। राइट ऑपरेशन सारे मास्टर को दिए जाते हैं। बहुत ही बढ़िया। अब एक छोटा सा क्वेश्चन बनता है हमारा कि भाई हाउ रेप्लिकेशन हैपन, रेप्लिकेशन होगी कैसे, ठीक है। ये आपका मान लो मास्टर डीबी है और ये आपके स्लेव्स है, तो कैसे रेप्लिकेशन होगी? रेप्लिकेशन के दो तरीके हो सकते हैं। पहला तरीका है आपका असिंक्रोनस, ठीक है, असिंक भी बोल देते हैं इसको शॉर्ट में। दूसरा तरीका है आपका सिंक्रोनस। दोनों में फर्क क्या है? असिंक्रोनस का मतलब है कि भाई राइट ऑपरेशन आपके इधर इधर आते रहेंगे, आते रहेंगे, आते रहेंगे, बट जो ये आपके स्लेव्स है ना, ये टाइम टू टाइम कुछ टाइम पीरियड में आप असिंक्रोनसली, असिंक्रोनसली अपडेट्स लेते जाएंगे। मतलब क्या है, सपोज करो t इक्वल टू ज़ीरो पर यहाँ पर कोई एंट्री आई कि भाई x को टेन कर दो, ठीक है। अब t इक्वल टू टेन पर यहाँ पर x की वैल्यू टेन अपडेट हुई है, और सपोज करो यहाँ पर t इक्वल टू ट्वेल्व पर टेन x की वैल्यू टेन अपडेट हुई है, बट x की वैल्यू टेन कब हुई थी, t इक्वल टू ज़ीरो पर। पर होगा क्या, अब t इक्वल टू ज़ीरो से लेके t इक्वल टू टेन तक अगर कोई रीड ऑपरेशन आता है इन दोनों नोड पर, इन दोनों नोड पर, तो वो x की ओल्ड वैल्यू आएगी। सपोज ओल्ड वैल्यू ट्वेंटी थी तो x की ओल्ड वैल्यू आएगी, ठीक है। बट असिंक्रोनस उन्हीं सिस्टम्स में काम में आता है, जैसे हमने वो कैब बुकिंग वाला सिस्टम देखा था, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है, मेरी एप्लीकेशन एक्सेप्ट करती है कि कोई बात नहीं, थोड़ा डिले आ जाए रीड में, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट बहुत ज़्यादा डिले भी नहीं आना चाहिए, है ना। बट और थोड़ी देर बाद रेप्लिकाज जो है वो अपडेट हो जाने चाहिए, ये मेरी रिक्वायरमेंट है। मुझे थोड़ा बहुत डिले आ जाता है, एक्स की वैल्यू एक सेकंड पहले अपडेट की है मैंने, बट वो पाँच सेकंड बाद रिफ्लेक्ट होती है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसका एक बहुत ही जेन्युइन एग्जाम्पल है कि आपने फेसबुक पे कमेंट किया, ठीक है, कमेंट किया आपने वेरी नाइस डीपी। अब जैसे ही कमेंट किया तो वो हर जगह पूरे वर्ल्ड में उस पोस्ट के कॉरस्पॉन्डिंग जो भी डीबीज होंगे, यानी कि उसके रेप्लिकाज होंगे, उनमें नहीं जाके स्टोर होगी। तो आप देखोगे आपके फ्रेंड को कुछ देर बाद नजर आती है, आप, नजर आता है आपका कमेंट, बट आपके पास वहीं की वहीं दिख जाता है। आपने राइट ऑपरेशन दे दिया है, बट रेप्लिका से रीड अभी थोड़ा डिले में होगा। और डिले ऐसा नहीं होता बहुत ज़्यादा, दो तीन घंटे, तीन दिन, चार दिन, पाँच दिन का, नहीं, कुछ सेकंड्स का डिले होता है बस, ठीक है। तो अगर ऐसा आपकी रिक्वायरमेंट है कि भाई आप कर सकते हो तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो यहाँ पर मैं बोल दूँ कि फेसबुक कमेंट या लाइक्स, ये वाली एप्लीकेशन है, तो इस केस में asynchronous is okay for me. अब असिंक्रोनस एप्लीकेशन होता है, मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं है। बट सपोज आपकी बैंकिंग की ऐप है, इसके अंदर क्या असिंक्रोनस राइट या असिंक्रोनस डीबी रेप्लिकेशन वर्क करेगा? नहीं करेगा। क्यों? क्योंकि आपने यहाँ पर कर दिया कि भाई बैलेंस जो है वो एक्स में से x minus thousand rupees minus कर दो, ठीक है। और सपोज करो पहले बैलेंस था टेन थाउजेंड, तो नाइन थाउजेंड हो जाना चाहिए बैलेंस। बट अगर आपका जो क्लाइंट है वो क्लाइंट इस रेप्लिका से रीड कर रहा है, आप सपोज करो जी पे से वो यूपीआई के थ्रू रीड करने की कोशिश कर रहा है, तो उसको क्यों थाउजेंड रुपीज़ डिडक्ट हो चुके हैं, बट यहाँ पे क्योंकि टेन सेकंड का डीले है तो ओल्ड वैल्यू दिख रही है, यहाँ से दिख रहा है कि मेरे पास अभी थाउजेंड रुपीज़ ही हैं, जो कि रॉन्ग है, जो कि नहीं होना चाहिए, ठीक है।
तो इस केस में क्या करता हूँ, इस इस केस में मैं सिंक्रोनस रेप्लिकेशन करता हूँ, यानी कि जब भी यहाँ पर x equal to x minus thousand की रिक्वेस्ट आएगी तो मैं इस रिक्वेस्ट को जब रिटर्न तब तक नहीं करूँगा, या फिर सक्सेस रिटर्न मैं तब तक नहीं करूँगा जब तक ये रेप्लिकेट नहीं कर देता मैं यहाँ पर। तो सबसे पहले मैं x को x माइनस हंड्रेड नहीं करूँगा, मैं यहाँ पर x minus ten वो सॉरी थाउजेंड करूँगा, फिर उसके बाद यहाँ पर भी सेम क्वेरी भेजूंगा x equal to x minus thousand. Same query भेजने के बाद यहाँ भी सेम क्वेरी भेजूंगा x equal to x minus thousand. उसके बाद जब ये सक्सेस रिटर्न कर देंगी तो मैं क्या करूँगा, ये सक्सेस रिटर्न करने के बाद ही मैं यहाँ सर यहाँ से जो राइट ऑपरेशन आया था अल्टीमेटली सक्सेस रिटर्न करूंगा। ठीक है, सिंपल सी चीज़ थी, हमें समझ आ गई, क्योंकि बैंकिंग ऐप की एप्लीकेशन ऐसी है कि भाई इस केस में डीले नहीं मंजूर है, बिल्कुल भी डीले नहीं होना चाहिए, तो हम नहीं करेंगे डीले। तो इट डिपेंड्स अपॉन कि भाई आप कैसा सिस्टम डेवलप करना चाह रहे हो। ठीक है, अगेन मेरे को फिर से याद आ रहा है कि lecture number 19 database scaling patterns बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर है अगर आप डीबी स्केलिंग को एक रियल लाइफ एग्जांपल के साथ समझना चाहते हो तो। लास्ट लेक्चर जो लेक्चर नंबर 21 अभी हम पढ़ रहे हैं, इसका मैं होमवर्क यही दूंगा आपको कि आप जाके लेक्चर नंबर 19 को देखो, फिर से रिवाइज करो, क्योंकि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेक्चर है दोस्त ये। ठीक है, बहुत ही बढ़िया। अब छोटा सा क्वेश्चन आपका आ सकता है कि भाई अगर स्लेव पर स्लेव पर अगर अपडेट की क्वेरी आ गई तो क्या होगा, स्लेव पर अपडेट की क्वेरी आ गई तो क्या होगा। पहला ऑप्शन तो मेरा है कि मैं सिंपली इग्नोर कर दूं, या इग्नोर से बेटर है मैं बोल दूं बोल दूंगा कि नेवर अलाउ, भाई कभी अलाउ ही मत करो, यानी कि कभी भी स्लेव राइट क्वेरीज को एक्सेप्ट ही नहीं करेगा। Slave is designed for read only. But suppose आपने अलाउ कर दिया, then you have to make a way to propagate, यानी कि अगर आपने अलाउ कर दिया तो आपको मास्टर की तरफ इसको प्रोपगेट करना पड़ेगा। Master Slave Model का जो ओरिजिनल आर्किटेक्चर है वो यही बोलता है कि स्लेव कभी भी राइट ऑपरेशंस को हैंडल नहीं करेगा, तभी वो Master Slave Model कहलाएगा। बट आपने क्या किया, यहाँ पे अलाउ कर दिया, और अलाउ करके आप बोल रहे हो कि मैं एक मॉडल या फिर मैं एप्लीकेशन लेयर में कुछ ऐसा लिख दूंगा, अपने सर्वर पर कुछ ऐसा लिख दूंगा कि मैं मास्टर पर इसको प्रोपोगेट करवा दूंगा। But now this is not a master slave model, ये Master Slave Model नहीं होगा, ये मास्टर मास्टर मॉडल हो गया। अब क्योंकि ये मास्टर मास्टर मॉडल हो गया तो मुझे फिर से लेक्चर नंबर 19 का पैटर्न पैटर्न 4 याद आ रहा है, जिसके अंदर मल्टी प्राइमरी कॉन्फ़िगरेशन हम कर रहे थे, मल्टी और प्राइमरी थी, मल्टी, उसके अंदर मास्टर्स थे बहुत सारे। ठीक है, उसके अंदर हम क्या करते थे, हम सर्कुलर वे में अरेंज कर देते थे और उसके बाद मैं उसको वो प्रोपोगेट कर रहा होता था सारे, बेसिकली ऐसे ऐसे करके मैंने प्रोपोगेट कर रहा होता था मैं कि भाई यहाँ पे कुछ आई तो यहाँ पे मैं इसको प्रोपोगेट कर दूंगा। तो आपको कुछ फिगर आउट करना पड़ेगा वे कि आप मास्टर टू मास्टर प्रोपोगेट कर पाओ। इसको मैं मल्टी प्राइमरी कॉन्फ़िगरेशन भी बोलता हूँ। पैटर्न फोर में हमने बोला था, पैटर्न फोर में हमने मास्टर मास्टर टर्म का यूज़ नहीं किया था, ठीक है। तो अगर आप ऐसा कुछ कर देते हो, अलाउ कर देते हो कि आपका जो स्लेव है वो राइट ऑपरेशन ले ले, तो उस केस में आ, वो एक मास्टर मास्टर मॉडल हो जाएगा, that is no longer be master slave model, तो Master-Slave Model नहीं होगा ये, ठीक है। बहुत ही बढ़िया। ओरिजिनल आर्किटेक्चर यही कहता है कि master can only take write operation, ठीक है, स्लेव जो है रीड ऑपरेशन लेगा। तो यही कुछ था Master Slave Model, ठीक है। Master Slave Architecture बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ये बार इसके एडवांटेजेस देख लेते हैं। एडवांटेज सबसे पहले क्या है कि हमारे पास एक बैकअप होता है। बैकअप कैसे? सपोज करो आपके पास प्राइमरी जो है आपका या मास्टर जो है वो डाउन हो गया फॉर सम रीजन। अगर वो डाउन हो गया तो सारे जो रीड रिक्वेस्ट है, एटलीस्ट रीड रिक्वेस्ट तो मैं स्लेव पे भेज सकता हूँ। राइट रिक्वेस्ट थोड़ी देर के लिए आप इग्नोर कर दोगे, बट रीड रिक्वेस्ट तो चलते रहेंगे। आपका सिस्टम पूरी तरह फेल नहीं हुआ, कुछ पोर्शन ऑफ आपका सिस्टम फेल हो गया, राइट ऑपरेशन नहीं हो पा रहे for time being, but read तो हो पा रहे हैं। जो रीडर्स है, जितने भी क्लाइंट है जो रीड करना चाह रहे हैं, उनको तो कम से कम रिस्पॉन्स मिलेगा। तो it act as a back, backup, ठीक है, तो बैकअप की तरह एक्ट करता है। और अगर आपको मल्टीपल मास्टर्स बनाने हैं तो मल्टी प्राइमरी पैटर्न फोर पे आप चले जाते हो Database Scaling के, है ना। बहुत ही बढ़िया। आप क्या कर रहे हो, स्केल आउट कर रहे हो, स्केल आउट रीड ऑपरेशंस। आपने रीड ऑपरेशन स्केल आउट कर दिए हैं, ठीक है। आपकी आपकी एप्लीकेशन ऐसी है जिसके अंदर राइट ऑपरेशंस कम आते हैं पर रीड ऑपरेशन बहुत ज़्यादा आते हैं, क्योंकि आपके पास रीड ऑपरेशन बहुत ज़्यादा आते हैं, जैसे कि फेसबुक रीड ऑपरेशन में बहुत ज़्यादा होंगे राइट से, तो राइट रीड ऑपरेशन क्योंकि उसमें बहुत ज़्यादा है तो रीड क्लाइंट्स को आप स्केल आउट कर देते हो कि आपकी रिक्वेस्ट जो है वो डिवाइड हो जाएंगी, आपकी लेटेंसी कम से कम आएगी, आपको जल्दी जल्दी रिस्पॉन्स मिलेगा, ठीक है। बहुत ही बढ़िया। तीसरा है कि आप अवेलेबिलिटी इंक्रीज करते हो, अवेलेबिलिटी इंक्रीज करते हो, साइट को रिलायबल बना देते हो, ठीक है, आप लेटेंसी रिड्यूस कर देते हो। इन सब के लिए एक और बड़ा यूज होता है, मैं पैरेललिज्म ऐड कर देता हूँ, रिक्वेस्ट जो है पैरेलली एग्जीक्यूट हो जाएंगी आपके पास। पैरेलली कैसे एग्जीक्यूट होंगी, जितनी भी रीड रिक्वेस्ट आ रही थी, जितनी भी रीड रिक्वेस्ट आ रही थी, कुछ इधर भेज दूंगा मैं, कुछ इधर भेज दूंगा, तो पैरेलली रीड रिक्वेस्ट एग्जीक्यूट हो जाएंगी, ठीक है। तो ये था कुछ Master Slave Model का Concept, जो कि बहुत ही ज़्यादा बेसिक है, इंपॉर्टेंट है, ठीक है, पढ़ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है इसको। ये कुछ इसके नोट्स बना दी हैं। लेक्चर नंबर 19 के अंदर हम जब कमांड क्वेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी सेग्रीगेशन कर रहे थे, सी क्यू आर एस, जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट टेक्निक है, पैटर्न थ्री बोल रहा था मैं इसको, उस केस में हमने इसको डिस्कस किया था। अब वन फॉर्म ने डिस्कस कर लिया है। सिंगल सर्वर जो है वो हैंडल नहीं कर पा रहा है एफिशिएंटली, तब हम रेप्लिकाज ऐड कर देते हैं, ठीक है। MongoDB, यहाँ पे हमने एग्जांपल जो लिया हुआ है MongoDB का लिया हुआ है, MongoDB की रेप्लिकाज बना दिए। बाय the way जो मास्टर का डेटाबेस जो है वो हो सकता है एसक्यूएल हो और ये हो सकता है आपका MongoDB हो। यानी कि मैं क्या कहना चाह रहा हूँ, मैं ये कहना चाह रहा हूँ Primary Replica का जो आर्किटेक्चर है, आपका डेटा मॉडल है, वो अलग अलग हो सकता है। बट इससे प्रॉब्लम क्या आएगी, आपको जब रेप्लिकेशन कर रहे हो तो उस हिसाब से आपको इंटरफेसेस भी लिखने पड़ेंगे ताकि वो एक प्रॉपर रेप्लिकेशन हो पाए, है ना। बहुत ही बढ़िया। इससे क्या होता है, साइट की रिलायबिलिटी, ये आ रहा है यहाँ से गायब हो गया, ठीक है। रिलायबिलिटी, अवेलेबिलिटी और लेटेंसी रिड्यूस हो जाती हैं, ठीक है। आप रीड ऑपरेशंस को स्केल आउट कर पाते हो, ट्रैफिक को स्केल आउट कर पाते हो। अब आप डिपेंडिंग अपॉन आपका क्या एप्लीकेशन है, आप डेटाबेस रेप्लिकेशन मॉडल को यूज़ करते हो, आप सिंक्रोनस अपडेट्स करना चाहते हो, एसिंक्रोनस अपडेट्स करना चाहते हो, that depends on कि आप क्या चाहते हो, आपका सिस्टम क्या चाह रहा है। इसका एग्जांपल हमने देखा फेसबुक वाले एग्जांपल से और बैंकिंग सिस्टम वाले एग्जांपल से। तो ये लेक्चर यहीं पर ख़त्म होता है, ये लेक्चर क्या, ये सीरीज़ यहीं पर ख़त्म होती है। तो हम फॉर्मली बोल देते हैं कि भाई DBMS placement series 2022 जो है वो ओवर हो गई है, ठीक है, ख़त्म हो गई है। हमने इसमें बहुत सारे लेक्चर्स पढ़े, बहुत सारे लेक्चर, बहुत सारी चीज़ें पढ़ी हमने इसमें। माई एस क्यू एल पूरी तरीके से पढ़ी, ठीक है, एस क्यू एल पढ़ी हमने, ठीक है, उसके बाद बहुत सारी चीज़ें पढ़ी हमने इसमें। तो एक बार देख ही लेते हैं हमने क्या क्या पढ़ा था इसमें, ठीक है। तो हमने सबसे पहले देखा कि DBMS क्या है, ठीक है, फिर हमने डेटाबेस आर्किटेक्चर पढ़े, फिर इसका रोल ऑफ डीबीए पढ़ा, E R model, extended E R features, फिर हमने ई आर मॉडल कैसे बनाते हैं ये भी देखा, हमने फेसबुक का ई आर मॉडल बनाया, ठीक है, रिलेशन मॉडल को एक्सप्लेन किया, कैसे हम कन्वर्ट करते हैं, ठीक है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन Interview में बन सकते हैं कि ई आर मॉडल से आप, आपका ई आर मॉडल दिया हुआ है, रिलेशन मॉडल कैसे बनाओगे, है ना। एक कंप्लीट एसक्यूएल की वीडियो बनाई जिसमें सारी एसक्यूएल को हमने स्टडी किया, ठीक है। इसमें 2.5 लाख व्यूज़ भी हैं, I am very happy about it. आगे हमने Interview स्पेसिफिक क्वेरीज भी चलाकर देखी, ठीक है, नॉर्मलाइजेशन के बारे में पढ़ा, इसकी ज़रूरत क्यों है, ये पर्टिकुलर क्वेश्चन मुझसे पर्सनली Interview में पूछा गया था, नॉर्मलाइजेशन क्यों ज़रूरी है, और इस पर इंटरव्यूअर के साथ मेरी 20 मिनट की डिस्कशन हुई थी, ठीक है। एसिड प्रॉपर्टीज क्या है, ट्रांजैक्शंस क्या होती हैं, एटोमिसिटी ड्यूरेबिलिटी कैसे इंप्लीमेंट करते हैं, ये भी Interview का, इंटरव्यूअर का बहुत ही इंपॉर्टेंट फेवरेट क्वेश्चन है, ठीक है, इसके बारे में बच्चों को नहीं पता होता, ठीक है। My SQL, sorry SQL no SQL में क्या डिफरेंस है, ठीक है, डेटाबेस के टाइप्स क्या होते हैं, क्लस्टरिंग क्या है, पार्टीशनिंग क्या है, शार्डिंग क्या है, Database Scaling पैटर्न्स क्या है, बहुत ही इंपॉर्टेंट, मैं दोबारा से बोल रहा हूँ, बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये लेक्चर नंबर 19 जो कि एक घंटे का है। कैप थ्योरम क्या है और लास्ट Master Slave Model. हमने बहुत सारी चीज़ें पढ़ी, हमने ट्राई नहीं, मैंने पूरी कोशिश की आपको मोस्ट ऑफ द नॉलेज या फिर बहुत जितना भी मैं दे सकता था, जितनी भी नॉलेज मेरे अंदर थी मैंने आपको सब बता दी है, ठीक है। इवन आप देखोगे कि लेक्चर्स को बनाते हुए बिल्कुल भी कंजूसी नहीं की है, ठीक है, एकदम सारे लेक्चर 50 मिनट के, एक घंटे के, ठीक है, 4 घंटे का भी एक लेक्चर है, है ना। ये जो लेक्चर नंबर 19 है एक घंटे का है, तो चीज़ों को एक्सटेंडेड रखा गया है, पूरा एकदम मैं बोलूँगा एग्जॉस्टिव रखा गया है, कॉम्प्रिहेंसिव नॉलेज देने की ट्राई की गई है आपको, ठीक है। तो बहुत ही बढ़िया। तो मैं कहूँगा ये लेक्चर यहीं पर ख़त्म होता है, ये सीरीज़ यहीं पर ख़त्म होती है, ठीक है।
All the best for the placements, ठीक है। आप सबको बढ़िया बढ़िया प्लेसमेंट मिले और DBMS के जब आपका Interview हो उसमें आप बढ़िया से परफॉर्म कर पाओ, Interview कोई डाउट ना हो कि भाई ये कहाँ से DBMS पढ़ के आया है, ठीक है। बहुत ही बढ़िया। अब मैं आपसे क्या रिक्वेस्ट करूँगा कि अब ये सीरीज क्योंकि सारी खत्म हो गई है, आप इसको रिवाइज करो, फिर से रिवाइज करो, ठीक है, रिवाइज करो, ठीक है, क्वेश्चन सॉल्व करो एसक्यूएल के, ठीक है, एसक्यूएल के क्वेश्चन सॉल्व करो, चीज़ों को रिवाइज करो, थोड़ा खुद से जाके गूगलिंग करो, ठीक है। एक इंपॉर्टेंट टिप देता हूँ, एक जो गुड Software Engineer होता है उसमें सबसे अच्छी हैबिट क्या होती है, वो चीज़ों को ना, उसको बेसिक नॉलेज होती है हर चीज़ की, मैं बोलूँगा बिल्डिंग ब्लॉक्स उसको पता है, बेसिक्स पता होते हैं, उसके बाद वो इंटरनेट पे जाके चीज़ों को सर्च करके, चीज़ों को डॉट्स को कनेक्ट करके चीज़ें डेवलप कर पाता है। ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्किल है जो कि एक Software Developer में होती है। तो ये आपको इस स्किल को आपको एनहेंस करना है पढ़ते हुए कि जो भी मैं पढ़ा रहा हूँ आपने पढ़ा, खुद से जाके इंटरनेट पे सर्च करो, सर्च के, करके देखो, एसक्यूएल, नो एसक्यूएल के बारे में आपने पढ़ा, नो एसक्यूएल की एक घंटे की वीडियो पढ़ी, उसके बाद अगर आपका इंटरेस्ट आ रहा है नो एसक्यूएल में तो और ज़्यादा जाके उसको आगे से पढ़ो, ठीक है। इसी के साथ ख़त्म करते हैं सीरीज़ को, इस लेक्चर को यहीं पर। और आपसे एक रिक्वेस्ट है, आप जाओ और जाके Instagram पे स्टोरी डालो, इसका स्क्रीनशॉट लेके, और आप क्या करोगे, Instagram पे स्टोरी डालोगे और टैग करोगे, टैग करोगे मुझे, मुझे टैग करोगे, Love Babbar को टैग करोगे, और CodeHelp हमारा Instagram का जो चैनल है, सॉरी पेज है, हमारा Instagram का जो पेज है उसको टैग करोगे, ठीक है। तो ये आप करोगे, स्क्रीनशॉट ले लो इस चीज़ का, और इसी लेक्चर को, इस पूरी जर्नी को यहीं पे ख़त्म करते हैं। मिलते हैं किसी और नए और बढ़िया सीरीज़ में, आपको हेल्प हम इसी तरीके से करते रहेंगे। तब तक के लिए good bye, best of luck.